नमस्कार आप सभी के समय आज के समय में बड़ारी पात्रों की साथक्ता के बारे में बोलने चाह रही हूं जिसमें मैं श्री राम की साथक्ता के बारे में बताऊंगी श्री राम हमारी सांसों में समाए है श्री राम भारत की आत्मा में समाए है श्री राम आज भी उतने प्रसंडिक है क्योंकि उनकी काजप्रादी का दूसरा नाम पजातंत्र है श्री राम यानि धर्म, संस्कृति और पराक्रम श्री राम प्रतिमान नहीं, प्रतिमान है नव में चमकते हुए दिनमान है एक आदमी का जीवन व्यक्त करने के लिए जो तत्व, आदश और नियम जरूरी है उनके सामन जिसका नाम श्री राम है एक तरफ उनके आदश हमारे मन को जीवन की उच्चाईयों तक पहुचाते हैं वहीं दूसरी तरफ उनकी नातिकता मानव मन को सक्रात्मप उजा देती है उनका हर एक कार्य हमारे विवेक को जगाता है और आत्मपल बढ़ाता है धर्माता पिता चाहते हैं कि उनका बेटा श्री राम की तरह गुणवान हो और हर पत्नी चाहती है कि उसका पती श्री राम की तरह आदशवान हो यही कारण है कि युग बेट जाने के पार भी श्री राम के आदश अभी वियाद किये जाते हैं और श्री राम के आदश कभी न भूमने वाली संपत्ती है उनके कारताली और आदश आज भी हमारे सच्चे पद्रक्षक है एक आदश है वो भगवान है राम आस्ता है कोई नारा नहीं राम गंगा है कोई अंकारा नहीं जै श्री राम धन्यवाद अंदान छबकोई